हेलो गाइस यार, कैसे आप सब लोग? I hope सब बढ़िया हो गए। सो गाइस यार, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप अपने किसी भी redmi xiaomi के डिवाइस में notification history के ऑप्शन को कैसे इनेबल कर सकते हो। बहुत ही ईजी स्टेप है इनेबल करने के लिए, आपको कुछ ज़्यादा करने की जरूरत है ही नहीं। सो वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाले, काफ़ी छोटी सी वीडियो होगी, बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा वीडियो को। और यहाँ से हम विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम अपनी वीडियो को कर लेते हैं स्टार्ट।
Audio Jungle.
सो गाइस इसे इनेबल कैसे करना है वो जानने से पहले आप ये जान लीजिए कि notification history के ऑप्शन का यूज़ क्या होता है, इससे हम क्या कर सकते हैं। सो गाइस इसमें होता क्या है, जब आप इस ऑप्शन को इनेबल कर लेते हो तो आपकी जो भी नोटिफिकेशन होती है, जो आपकी रिसेंटली नोटिफिकेशन होती हैं, आपने ऊपर नोटिफिकेशन बार से यहाँ से अपने क्लियर कर दी हुई है, तो वो आप अपनी notification history में जाके चेकआउट कर सकते हो और आप अपनी लास्ट ट्वेंटी फोर आवर्स तक की नोटिफिकेशन चेक कर सकते हो इस ऑप्शन के थ्रू। ठीक है गाइस, तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये notification history का ऑप्शन कुछ आपको ऐसे देखने को मिल जाता है। मेरी रिसेंटली नोटिफिकेशन कुछ ये वाली थी, जी बोर्ड की नोटिफिकेशन थी मेरी, वो यहाँ पे आपको दिख रही है, और लास्ट ट्वेंटी फोर आवर्स की मेरी ये नोटिफिकेशन आपको यहाँ पे दिख रही है। ठीक है गाइज, सो यहाँ पे ये सारी नोटिफिकेशन आपको ऐसी शो हो जाती हैं। ठीक है गाइज, सो अब बात कर लेते हैं इसको आपको इनेबल कैसे करना है। सो इसे इनेबल करने के लिए आपको क्या करना होगा वो देख लीजिए। तो पहले मैं इस notification history को यहाँ से रिमूव कर देता हूँ। मैंने यहाँ पे शॉर्टकट क्रिएट किया हुआ था, ये एक हिडन फीचर है। इसे आपको इनेबल करने के लिए क्या करना होगा, एक्टिविटी लॉन्चर एप्लीकेशन की जरूरत होगी जो आपको प्ले स्टोर पे इजीली अवेलेबल हो जाएगी। ठीक है गाइस, और यहाँ पे अगर आप सेटिंग्स पे आते हो तो यहाँ पे आप notification history को सर्च करोगे तो आपको यहाँ पे कोई ऑप्शन वैसा देखने को नहीं मिलेगा। आप देख सकते हो notification history करके कोई भी यहाँ पे ऑप्शन देखने को नहीं मिलता, शेड आइकन्स वगैरह आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है, बट यहाँ पे आपको और कुछ notification history का ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है। सो ये एक हिडन सेटिंग है। इस हिडन सेटिंग को इनेबल करने के लिए आपको एक्टिविटी लॉन्चर की जरूरत होगी, या प्ले स्टोर से इजीली डाउनलोड कर सकते हो। सो इस एक्टिविटी लॉन्चर का मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे दूंगा, वो मेरे टेलीग्राम चैनल का डायरेक्ट लिंक होगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर लीजिएगा, नहीं तो आप प्ले स्टोर से इजीली इसे डाउनलोड कर सकते हो। ठीक है गाइज, सो इसे ओपन कर लेते हैं। सो गाइज इसे ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको ऊपर सर्च बार पे क्लिक करना है और यहाँ पे लिख लेना notification history. ठीक है गाइज, notification history सर्च करोगे, नोटिफिकेशन लिखा और हिस्ट्री का H I S C type करोगे, बस यहाँ पे आपका ये ऑप्शन देखने को मिल जाएगा notification history करके। इसको आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। इसको आप क्लिक करोगे, यहाँ पे मैंने ये पहले इनेबल किया हुआ है, बट यहाँ पे मैं आपको इसको ऑफ करके ऑन करके दिखाऊंगा। यहाँ पे देख लीजिए, ये अब notification history का ऑप्शन आपको ऐसे देखने को मिल जाता है। यहाँ से आप इसे इनेबल ऐसे कर सकते हो और आपकी सारी जो भी रिसेंट नोटिफिकेशन होंगी या लास्ट ट्वेंटी फोर आवर्स तक की नोटिफिकेशन होगी वो आपको यहाँ पे शो करने लग जाएगा। अब आपको कहोगे बार बार आपको एक्टिविटी लॉन्चर ओपन करना पड़ेगा इसके लिए, सो उसका भी एक सोल्यूशन है। आप इसको बैक कीजिएगा यहाँ से और थ्री डॉट पे क्लिक करके इसका यहाँ से क्रिएट शॉर्टकट पे क्लिक कर लीजिएगा। ठीक है, इस क्रिएट शॉर्टकट पे जैसे आप क्लिक करोगे आपका यहाँ पे शॉर्टकट बन जाएगा। ठीक है, ये देख लीजिए आपका यहाँ पे शॉर्टकट बन जाता है। अगर आपका ये notification history का शॉर्टकट यहाँ पे क्रिएट नहीं होता है तो आपको क्या करना होगा, एक्टिविटी लॉन्चर पे लॉन्ग टैप कीजिएगा और यहाँ पे ऐप इन्फो पे आ जाएगा। इसके ऐप इन्फो पे आने के बाद यहाँ पे आपको अदर परमिशन का ऑप्शन दिखता है, इस पर क्लिक कीजिएगा। इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे होम स्क्रीन शॉर्टकट का ऑप्शन दिख जाता है, इस पर क्लिक करके इसे यहाँ से ऑलवेज अलो पे सिलेक्ट कर दीजिएगा। और उसके बाद आइएगा दोबारा अपने एक्टिविटी लॉन्चर पे और यहाँ पे notification history वाले ऑप्शन पे थ्री डॉट पे क्लिक करके क्रिएट शॉर्टकट पे क्लिक कर दीजिएगा, आपका ये शॉर्टकट जो है सक्सेसफुली क्रिएट हो जाएगा। फिर आप यहाँ पे जैसे ही क्लिक करोगे notification history पे, आपकी सीधा notification history यहाँ पे ओपन हो जाएगी और आपको सारी notification history आपकी यहाँ पे शो करने लगेगा। और यहाँ से आप डायरेक्ट उस सेटिंग को ओपन भी कर सकते हो अगर आप चाहो तो, ठीक है। ये जी बोर्ड की सेटिंग है इसलिए ओपन नहीं हो रही है, बट जो भी आपकी नोटिफिकेशन कोई और एप्लीकेशन की नोटिफिकेशन होगी उसे आप यहाँ से डायरेक्ट ओपन भी कर सकते हो, ठीक है गाइस। तो ये आपको काफ़ी इंटरेस्टिंग ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिल जाता है, आप इसे अपने हिसाब से जहाँ मर्जी शॉर्टकट को जो है सेट कर सकते हो, ठीक है गाइस। सो ये थी आज की छोटी सी इन्फॉर्मेशन। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और हमारे चैनल को ऐसी और इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। सो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।